उदन्ड बेटा एक वैपारी का भहुत उदन्ड बेटा था वैं पूजा पाठ और भलाई के कामों में पिल्कुल रूची नहीं लेता था धर्ण पर्म से उसकी रूची जागने के इरादे से उसकी मा ने उसे एक मंदिर में संथ के प्रवचन सुनने के लिए भेजा उसकी मा ने उसे लालच दिया कि अगर वैं संथ के पूरे प्रवचन सुनकर आएगा तो वैं उसे हजार रुपे देगी रुपे के लालच में बेटा तयार हो गया लेकिन ध्यान से प्रवचन सुनने के बजाए वैं वहां पूरे समय सोता रहा अगले दे सुभा उसका बेटा घर लोटा और उसने मा से हजार रुपे ले लिए रुपे लेकर उसने वैपार के लिए समूंदर पार जाने का निश्चे किया उसकी मा ने उसे रोपने का बहुत प्रयास किया लेकिन बेटे ने उसकी एक न सुनी उसने अपना समान बांधा और यात्रापन निकल पड़ा मगर अफसोस रास्ते में बहुत तेज दुफान आया और उसका जहाद सारे यात्रियों समेथ डूब गया इस प्रकार मा की सराना मानने की सजर बेटे को भुगत नी पड़ी एंक्यू